इस दिवाली किन बातों का खयाल रखे कब दिवाली आपको मनानी है किस क्या शुब मुहूर्थ है इस पर हम चर्चा करेंगे लेकिन खास प्रमान हमारे साथ जोड़ गए है आपका परिचे उनसे करा देती हूँ स्वामी दयानन्द पाताल बाबा हमारे साथ इस्टूडियो में मौजूद हैं स्वामी शैलेशा नंदगिरी महा मनलेश्वर है हमारे साथ इस्टूडियो में स्वामी उपमन्यू एस्ट्रोलोजर हैं आच्वार जीतु सिंग जोतिशा चार हैं रितु सिंग भास्तूगुर हमारे साथ जुड़ गई है राच प्रोहित मधूर जो तिशा चाह रहे हैं और साथी डॉक्टर मधू कोटिया टेरो कार्ट फीडर हमारे साथ इस्टूड़ी में मौजूद है सबसे पहले मैं आऊंगी मधूर जी आपके साथ से क्या 31 को दिवाली मनानी चाहिए और मुहूर्ट क्या है पूजा का शुब मुहूर्ट क्या है और साथी इस दिवाली की पूजा क्योंकि सालभर में एक पूजा आती है और मालक्षमी को प्रसन्नी करने की पूजा है तो किन बातों का खास खयाल बखना चाहिए क्योंकि पूर्व दिसा से ही सूर्योदे होता है और पूर्वांचल की परंपरा कासी की परंपरा से जब सूर्य अपने अस्त के समय पस्चिम दिसा की तरफ बढ़ता है तो बहुत ज्यादा अक्षांस और रेखांस का अंतर नहीं आता दस बीस पचीस मिनिट का और इस अक्षमी को प्रसंद करने के लिए 31 अक्टूबर को ही दीपावली मनाएं बाकी पर्व है पर्व में हरसो लास से आप अपने स्थिती को सदयव आगे बढ़ाते रहे हैं रही बात की किस विर्दि से आपको पूजन करना है तो पूजन की परिस्थितियां सामान में होती है दैहिक, दैबिक, भौतिक तिन प्रकार के किताप होते हैं और मनसा, वाचा, कर्मडा तिन प्रकार से भक्ति की जाती है नौ प्रकार की भक्तियां होती है लेकिन मन से, वचन से और कर्म से मन से क्या करना है अपने आपको पस्थित रखना है कर्म से क्या करना है सामगरी को चड़ाना है वचन से क्या करना है आरती चाली सा आधी तमाम प्रकार से जो मंत्र ब्रामणों बैदि विद्वानों द्वारा बताये जाए उसका आपको चारण करना है अब रही बात कि पूजन विधी का जो क्रम है वो जान लेते हैं सामान सब्दों में क्योंकि पूजन दो तरीके के लोग जो है करते हैं एक तो बहुत सामग्रियों को ले करके करते हैं और एक मिट्टी की प्रतिमा गणेश लक्षमी की स्थापित करके सामान निजनमानस जो निचले वर्ण में आते हैं लोग जिनके पास बहुत सुखसुदाएं नहीं है वह भी लक्षमी की प्राप्त करने के लिए करते हैं तो दोनों के लिए सटीक है स्थिती क्या है आप लाल आसन पर विराज मान हो लाल हो या पीला हो आसन कोई भी हो वस्तर का विसेश ध्यान रखें कि काले कलर के नीले कलर के वस्तरों का विसेश रूप से निसेद है लेकिन नीला कलर का वस्तर माताएं पहन सकती हैं लाल कलर के वस्तर को भी धारण कर सकती हैं पुरुसों को साक्षा ध्यान देना चाहिए इस्त्री की परमपरा मर्यादा के लिए अभरत रखा जाता है जिसमें आपको वस्त्रों की भूमिका इसलिए रखनी है कि जब आप इस्त्री के सम्मान के लिए प प्रक्षमी को प्रसंद करेंगे तो बहतर कृपाप्राप्त होगी रही बात भगवान को जब आप आसन दें तो लाल आसन दें विसुद्ध लाल आसन हो और उसमें देवी देवताओं की प्रतिमा को समाजुजित करें साथ ही साथ कुल देवी की प्रतिमा को अवस्य आज बै केसर का तिलक इसलिए लगाना चाहिए कि लक्षमी की इस्थिर्टा जो होती है बेक्ति की जीवन में वह केसर आधी चंदनों से क्योंकि चंदनस्तों महत्पुन्यम पवित्रम पापनासनम आपदाम हरते नित्यम लक्षमी तिष्ठत उसरवदा तो लक्षमी की प्रतिष्ठ के लिए आप जो है केसर का तिलक लगाएं साथ-साथ अक्षत और आज की दिन कमल का अवस्य समर्पित करें और आगे माताएं जो जो है सोभाग्योती माताएं हैं वो सिंदूर अवस्य चढ़ाएं जिन बच्चियों का विवाह नहीं हो रहा है वह भी सिंदूर आज के दि कि मुझे लगता है कि ज्यादातर लोग जो है वो इस बात पर अग्री कर रहे हुंगे कि 31 को दिवाली मराई जानी चाहिए स्वामी शलिषा नंजी हमारे साथ है स्वामी शलिषा नंजी देखे दिवाली की पूजा किस दिन होगी क्योंकि हमने मधुर जी को भी सुना और रितु जी भी यह कह रही है कि एक अक्तिस तारीक को यह पूजा होनी चाहिए आपके साथ से क्या शुब मोहुर्थ है दिवाली की पूजा को लेकर और धंतेरस पे भी छोटी दिवाली पर भी लोग पूजा करते हैं तो धंतेरस और छोटी दिवाली पर जो लोग पूजा करते हैं उन्हें किस वातों का ध्यार नखना चाहिए और साथी धंतेरस और छोटी दिवाली का पूजा का मोहुर्थ क्या है आपके साथ से देखें यह तो इसपष्ठ है कि तीथियों में तीथि अम्मा वस्या महालायाज इस रोजे उसी रोज दिवाली मनाना चाहिए तो जो विदवत जनों ने कहा है जो पंचांका कहना है वो एकत्तीस अक्टूबर की रातरी की दिवाली मानी जाएगी हम लोग जो बात कर रहे हैं तो संद्र की सपष्ठ है कि एक शलोग है आपसे समेतू तेविश्यो तत्सों मुशलियम भवा वाजसे संगते हैं तो जिस पकार से चंद्र जो है अपनी किर्णों को भिखेरता है बिना किसी पक्षपात के महालाया एक कैसा संधीकाल होता है कि जिस तो चंद्र की वो सूर्य की जो किर्णे है वो एक एक इक्विनॉक्स मनाती है और जो एक्विनॉक्स है वो हम कहेंगे उसे सिर्फ और सिर्फ 31 अक्टूबर की रातरी को 33 अक्टूबर की रातरी को हम लोग प्रयाज करें कि जाज़ जादा साधा को सोच अपनी साधना करें हमने पुरूम में भी बताया कि दिखे जिस घर में कन्या नहीं होती उस घर का मंदिर का दिया भी कई बात मरगट का दिया लगता है तो हम कन्या पूजन के रूप में लक्ष्मी को मानें और लक्ष्मी पूजन को इस पकार से करें जैसे कि हमारे विद्वजन ने कहा कि कन्या का अपमान हम लोग निरंतर करते हैं हम कन्या की पूजा करते हैं महालक्षमी के सुरूप के अंदर नवरात्री के अंदर भी इसी प्रिकार का उपकरम करते हैं तो इस पष्ट है तो सिकार नहीं होगी हमें सर्वा पर्थम नारी की पूजा करनी होगी और नारी के सुरूप के रूप में हमें कन्या पूजा करनी ह कहीं, मः लक्ष्मे के पूजा करनी होगी., और इन महलक्ष्मे काली, तरति तरी कुनात्मी का एक या महेश के रूप में, महा विष्नु के रूप में, महा शंभू के रूप में, इन सब की जो जननी जिसे हम के सकते हैं Lita महा तृपूरशंदर्य। उनका विशेश रूप से जो कि लजिता महातिपुर सुनरी जो कि जननी के रूप में है तरी गुणात्म शक्ती के उंकि आराधना करना शेशकर होगा तो हम जितने भी सादू हैं जितने भी संद समुदाय है विशेशत वरूपर पर गुणात्मिकाई देवी की पुजा करते हैं और उन्हें दिपावली की महा लाया के रोज विशेश्त और्पय करते हैं जो कि 31 सक्टूबर के रूप में रहती है तंतर सरूप के अंदर यह आपको समझना होगा कि हम तंतर सरूप के अंदर जित्ते शेव मारगी है वे लगिता महातरिपूर सुन्दरी के अंतरात्मक अभी वेक्ती को उन पर स्थापित करते हैं और उसके बाद में उनकी पूझा करते हैं वेजि हम को हम देखें तो ओ मैं रहां सिम्ल Prag सो शेलिता महातरिपूर सुन्दरी देव्येन महा Circle के रहेगी महाकाल एक केंद्र है, काल गंडना का उजयनी और उजयनी इस पष्ट करता है कि 31 अक्टूबर की रात्री को आप ये सारी जितनी वितंतर साधना है, पूजा मार गए, चाहे ग्रस्तियों का है चाहे सन्या से उका है, वो 31 अक्टूबर की रात्री को फलित होने वाला है तो आप सभी से यही निवेदन है, कि आप एक को मनाए, 31 को मनाए स्वामी दयानन जी, क्योंकि जिस सरस से देखा जा रहा है, 31 को लेकर भी तरक दिया जा रहा है आपके इसाब से एक तारी को या एक नवेंबर को क्यों दिवाली की पुज़ा नहीं करनी चाहिए और मैं चाहूंगी जो लोग धंतेरस पर खरीदारी करते हैं, उन्हें किन बातों का खयाल रखना चाहिए क्या खास ऐसी वस्तू है जोने घर लाना चाहिए और फिर क्योंकि धंतेरस को जो चीज़ें हम लेकर आते हैं उनकी दिवाली पर पूजा करते है कि आपके निव चाइनल से मैं ये पूरे विष्य को बतलाना चाहता हूं कि जिस दिन जिसकी उत्पत्ती होती है उसी दिन उसकी बख्डे मनाया जाता है चाहे वो मनुष हो, चाहे देवता हो, चाहे ग्रन राचस पिकास कोई भी हो तो समुन्र मन्थन जो है ओस्टीरी मनी रंभा वारुनीयमिय संक गजराद धंधन मंत्री कलपतरू चंद्रचांप विश्यवाद ये अमोश्या के दिन मा का प्रकट हुगा था और इसने देवता लोग असलोग भी बनाया, हलाकि राचसों ने तो इतने उनको नसा चड़ गया था चुकि पहला दिन मन्थन था, अब साप के मुखार बिन से इतना बीस निकला था कि सब राचस जो है बेवस हो गए उसमें हमारे देवताओं ने असलोग बनाया, महालक्ष्मी चबिद महे, बिष्टू पत्ती चथी मही, तन्नो लक्ष्मी परचो ध्यात आपको बिष्टू भगवान जो सर्वेशा चे देवा नाम राजा परसोत मां, सर्वेशा चे मासा नाम राजा परसोत मां, अर्चात शोलहो कलाओं से जुक्त बिष्टू भगवान आपको अंगिकार करें इसके बाद में हमारे देवताओं ने या उच्च स्रणी के रिश्यों ने इसको बनाया हिरनवरनम हरनी सुवरनम रजतस्यजाम चंद्राम हिरनमई लक्ष्विन जात बेदू माया वह अय मा इस पृत्वी पर रहने वाले सभी जन को आप सावा मन सावा मन चांदी का आप दो जिसे ओपुजा पाठ में और अपने उपयोग करें इसके बार में तिस्रा स्वक बना हिरनवरनम अध्रा पुरस्कानि पुष्टी सुवरनाहे ममालनिम सुर्जा हिरनमै लक्ष्विन जात वेदू माया वह यह तो हमारे स्रीशुक्त हो गया अलग बात है लेकिन हमारे पुर वक्ताओं ने जो कहा है ओ अत्य उत्तम कहा है चुकि हम तंत साधना में लिड़ रहते हैं तो हमारे लिए उसके लिए समय चाहिए और एक तिसको पूर्णत पर समय मिल रहा है और यह दोनों दोनों चंद्रमा की कति यह बहुत जादा है सूर्ज की कति बहुत कम है द पूजा का समय तंत्र का समय और दिपावली किसकी है रात की पूजा होती है दिन की पूजा दिपावली की नहीं है इसमें नच्छत्र मिले उच्छे कोई मत्रम नहीं है दिन मिलना चाहिए ये जो है दिपावली जो है ओ अराधना की पूजा है मा की अराधना की जाती है ये नच्छत्र का पूजा नहीं है बहुत से चीज़ है जो नच्छत्र का पूजा होता है लेकिन ये जो है इस दिप मा पूरे में आपके स्टूडियो से ये घोषना हम लोग सभी बिद्वान करा है कि एक चारी को ही दिवाली मनाया जाए और आप में तर्क भी दे दिया क्योंकि ये जो पूजा है वो रात की पूजा है माधा कि आरादना जो है वो रात को की जाती है इसलिए 31 को ही दिवाली मनी चाहिए डॉक्तर मधू कोटिया अगर हम और एक बोल रहे हैं दोनों दिन भी मना सकते हैं लेकिन जैसा कि अभी आचारे जी ने बोला भी कि रात्री की पूजा होती है तो पूजा तो 31 को करनी चाहिए ये कार्ड में भी क्लियर आ रहा है और जितने भी डॉकुमेंटेट चीजें हैं उनमें भी क्लियर आ रहा है त जी अपन्यू जी भी हमारे साथ है उपन्यू जी उपन्यू जी आपके इक इत्रीत को दिवाली है और हसाब से बताया हमें सौमी दयानन जी ने भी वो अगर हम समझे किन बातों का खयाल रखना चाहिए और साथी मैं चाहूंगी कि आप धंतेरस के बारे में भी बताई है और चोटी दिवाली पर भी किन बातों का लोग ख्याल रखें किस तरह से पूजा करें धंतेरस को लेकर भी लोग घरों में पूजा करते हैं देखे धर्म और जोतिस ये दोनों जुड़ी हुई जोग हैं लेकिन अलग अलग है अभी अभी दैनन जी ने एक बात कही कि नक्षत रो उनको मत देखो ठीक बात है ना लेकिन जहां जोतिस की बात कह रहे हैं तो अमावस जो है वो साम को लग रही है इकतिस को अमावस में और दूसरे दिन लग रही है तो तिथी वो अच्छी मानी जाती है जिस में सूर्योदै और सूरयस तो दोनों हो तो एक तारिक को सुरीख देभी उसमें है और उसमें बाकी आप के ऊपर है आप क्या मना रहे हैं आपकी आस्था के ऊपर है धर्म ऐलग चीज़ है धर्म और इन दोनों को चलता साथ साथ है नक्षत देखेंगे, तिती देखेंगे, वार देखेंगे कान देखेंगे योग देखेंगे ये सब पांचो चीज का एक पंचांग होता है तो उस पंचांग की दस्ट के हिसाब से जो अब मैं कह रहा हूं क्योंकि मैं धर्म की बात नहीं कह रहा हूं थोड़ा सा जोतिस की बात कह रहा हूं कि उसके हिसाब से अमावस जो है पूरी से फिर 14 होता है फिर दिवाली होती है फिर गोवर्धन होता है फिर भाई दूज होता है ये पांचों चीजें मिलके चलता है ये एक बहुत अच्छा हो है कोई दोरा नहीं तो इसमें आपस में हम लोगों को बहस नहीं करने की जरुवत है समझने की जरुवत है जोतिस के हिसा आपके एक तारीफ कोही देवाली है एक सूरी सिधानत ह酒 ग्रोडिक साइंस एक लूनर सिधानत ह BT है चंद्रमा辛 है क्योंकि को लोगों को दोशेankaぇ हमारी सी चंद्रमा ना से होते हैं कुछ पूजाएं हमाई सूरी से देकम देखोते हैं अभी सूरिच च्छठ पड़ेगी वो सूरिकों ही सारा सूरिसी दांट से है तो जोतिस में ये दोनों चीज़ें देखने समझनों है करना पड़ेगा इस बात को कि हमको ठाइम पूरा मिलना है शूर अस्त भी हमको मिलना है एक तारिक को और शूरी ओदय भी एक तारिक को अमावस में मिलना है बाकी आपकी मर्जी है हम किसी को किसाइज नहीं कर रहे हैं किसी को नहीं कर रहे हैं कि आप कब मना हैं आपकी उसमें अच्छा है दूसरी वाच अभी आप कहें लगन तो मैं बताओं जोतिस में जहां जहां जिसके बारा रासियां है सब के पूजा करने की अपना अपना होता है कौन लगनी स्थिर में है, कौन इस्थिर में है, कौन दूसर बाव लगन में है उनकी अपनी अपनी लोग नाम से नहीं पूछते है कोई दुकंदार मेरे पास आया उन्होंने कहा कि भाई हमें पूजा कम करनी है हम अब उसको उसके नाम और उसके हिसाब से पर्टिकुलर करेंगे तुम्हाई पूजा साथ बजे की है दूसरा आया उसको बता दिया नहीं तुम्हारा नाम यह है तुम्हारे यह तुम्हारे ल है लक्षिमी जी का वो है प्यार से मिनाई है आप दोनों दिन मनाई है और कभी-कभी ऐसा होता है कि परीवा दूसरे दिन नहीं होती तो एक दिन का हम लोग देहती हिसाब में अंजहा कह रहेता है कि तो वही एक तारिक अंजहा है तो मिर्ट्व जूर बहिं है त्यार खोक्ति τους जिना कंट सीगा फुरी यह टा सकवनोंगेशा मों करें जोरी हमा कि पौग रहे हैं जो हुआ पूरे दिन लेकि पुरा दिनी ही बह्गान के लासरो चोड़ कीजिए और आपको उसका फ़ल मिलेगा कहीं से कहीं कोई भी ये नहीं है कि हम प्रतिपदा को पूजा करते हैं तो उसका फ़ल नहीं मिलेगा ठीक मन्य जी क्योंकि सभी हमारे साथ जो खास मेमान हैं कि एक बार चर्चा में शामिल कर लेते हैं दयानन जी इस पर कुछ कहना चाहते हैं लेकिन उससे पहले में आचार जीतु जी के पास जाओंगी आचार जीतु जी आपके साबसे 31 को पूजा होनी चाहिए और दूसरा क् आप खास तोर पर ये बताएंगी कि जो रात्री में पूजा करते हैं रात तक भग 12 बजया जिस साब से मुहुर्ट निकलता है जिस राशी का नुसार और जो खास पूजा दिवाली के दिन होती है उसमें किन बातों का खयाल रखना चाहिए और कैसे ये रात्री में पूज कौन को और लोग कर सकते हैं जी सबसे पहले तो इस महा पर्व की दिपावली की आप सभी को बहुत बहुत शुब कामना हैं जब हम अमावस्या तिथी की बात कर रहे हैं तो अमावस्या तिथी जो हमारी एक्जेक्ली शुरू हो रही है वो तीन बावन से और वीस सेकेंड यानि तीन बच करके बावन मिनट और बीस सेकेंड पर शुरू हो रही है और ये तिथी जो समापत हो रही है वो एक तारीक को एकतिस को शुरू हो करके एक तारीक को शाम को छे बच करके सोला मिनट नो सेकेंड पर समापती है इसकी अब उद्या तिथी तो बहुत माने मान ये मिठाईयां बांटनी या गेट टूगेदर करना ये नहीं है ये हमारे लिए पूजा और भक्ति और मा को प्रसंद करके देरों आशिर्वाद धन के रूप में अपने लिए लाना यानि सुख और समरिद्धी साल भर हमारे जीवन में बनी रहे हैं यहाँ पर अगर हम रात प्रदोशकाल दो दिन लगातार पड़ता है तो हम परा को लेते हैं यानि दूसरे दिन का प्रदोशकाल मानने होता है तो मुझे अगर पूछेंगे कि आप किस दिन पूजा करेंगे मैं तो पूजा एक तारीक को करूँगी मैं अपने ओफिस की पूजा भी एक तारीक को करूँगी लेकिन सिंगल लगन की पूजा मैं 31 की रातरी में ही करूँगी क्योंकि सिंग लगन जो है वो आपको 31 की रात्री यानि complete होने के बाद 12 बजे तो वैसे ही दिन निकल जाता है 12 बजे तो हम दूसरी तिति को माने कर लेते हैं उसको आप 31 माने या एक माने आपको दोनों के बीच का एक अच्छा समय मिल रहा है जब आप सिंग अस्थ लगन की पूजा किजेगा वो समय मैं आपको बता जेती हूँ एक बज़ करके नो मिनट मध्यरातरी के 31 के मध्यरातरी और ये तिति जो है तीन बज़ करके 12 मिनट तक जा रही है तो आप एक से तीन तो करिएगा जरूर अब देखे यहां पे इतनी आस आस्था का परव है सही में जहां गुंजाईश बहस की नहीं है यहां आस्था की जरूरत है आप 31 मनाई एक मनाई है मैं नीजी तोर पर अपना परसनली करूंगा मैं एक को ही मनाऊंगी लेकिन सिंग लगन की पूजा मैं मध्यरातरी में ही करूँगी ध्यान की चीज़ों क सबसे पहले जब आस्था होती है तो डाउट नहीं होता है जहां डाउट होता है वहां आस्था ही नहीं होती तो यहां डाउट को पहले पीछे रखिए जब आप मालक्षमी को मनाने जा रहे हैं आप मध्यरातरी में पूजा करिए आप एक तारी को पूजा करिए वह आपक में आप पूजा कर लीजिए, celebration आप एक तारीक को कर लीजिए, ऐसा भी आप कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा रातरी जागरन, ध्यान रखिएगा अपनी आस्ता में किसी तरीके की चूक ना हो, ध्यान रखिएगा कोई negativity thoughts जो है वो आपके इर्द गितना आए, आप रात को जा डिपावली की मध्य रातरी में, सिंग लगन में बैठ करके सिर्फ और सिर्फ मा का ध्यान करते हुए, विष्णुजी का ध्यान करते हुए, नाराइन का ध्यान करते हुए, आप पूजा कीजिए, कमल गट्टे की माला से, जो मंतर आपको कंठस्त है, उस मंतर का जाब किज तो आप ध्यान सिर्फ मा लक्षमी का ध्यान करते हुए ओम अमा शिवाय की तो खेर हमें जाब करना ही चाहिए सबसे पहले फिर दूसरा जाब करना चाहिए ओम लक्षमी नारायन आए नमहा यानि नारायन जहां होते है तो लक्षमी तो वहां से जाती ही नहीं है तो उनका ध पर निगा। इसमें से कुछ चावल निकाल करके, घर में खीर बनाइए, उससे मालक्षमी को भूग लगाइए, और उतने ही चावल उसके अंदर फिर से भडदीजे, जितने चावल आप उसमें से निकालें, यकीन मानिए साल भर आपके घर में धन की वर्षा होगी, जी आपने उपाई भी बताया और मुझे उमीद है कि जो दर्शक आपको सुरने होंगे, वो यह उपाई दिवाली के दिन जरूर करेंगे, लेकिन दयानन जी, रितु जी आप वो आप 31 को कर सकते हैं, और वाकी एक को आप सेलिब्रेशन कर सकते हैं, लेकिन आप करें कि सिर्फ वर सिर्फ 31 कोई पूजा होने चाहिए, उसमें पूरा समय नहीं मिलता है, हमारा कहने का मतलब है कि जो अथरवासिस का जो साधक पार्ट करता है, कम से कम उसमें 20 मेर्ट सम सबसे बड़ा मंत्र है, जो डटा त्रे द्वारा परसुराम जी को दिया गया है, अथरवासिस सबसे संसार का, और यह जान लिए उसमें मंत्र में गून है, कि उसको रात में जपने के बाद उसके अहां कभी भी अकाल मिर्तु नहीं होगा, उसके अहां, जो जपता है, उस एक तारिखोला में नहीं कर सकते हैं पूजा पाद, और उस दिन समय कहां मिल रहा है, यह बोरी की समय समय है ही नहीं, रात की पूजा है, तो छे बज़े तो खतम होजाए, साथ बज़े कहते है, कैसे आप पूजा किजिएगा, जो आपका विदान है, वो नहीं हो सकता है, पुरे विस्ट को यह जाना चाहिए कि साध्र को साधना चाहिए और ओभी डिपावली के दिन चाहिए तो किस दिन मिल रहा है एक तीस तारी को मिल रहा है एक तारी को साधना आपको नहीं मिल रहा है इसलिए हमको सबसे आपके चैनल से पुरे भारत बर्स्वनी पुरे विस् उसी तिन सुप जोग है नच्छत्र है अब सब कुछ आपको मिल रहा है पूजा करने का समय मिल रहा है धंतेरस का पाट करने का भी उसके समय भी मिल रहा है और असल बात की हो जो मात्री का पूजा होता है जो पिट्रे पूजा होता है वो समय एक तारी को कहां मिल रहा है बता प्रण गदे पनेव चाहिंद नों और शूर्ज दुने बदेव खती सुरुगुरू गे जगत कारणं गदेपनगभशनं गदरं गदरं गदेपशुनांपती गदेशुट्स शूचांगहिय नंग बंदेव खत्द प्रिये बंदेभक्त जनास्रेय अचा वर्धबंदेशु शंक्रम इस संसार को किसने बनाया भगवान शंकर न बनाया और उनको जिब जोती जोतिस न दिया चंद्र और सूर्ज दोनों आई तो सूर्ज का गती बहुत कम है चंद्रमा मन सो जाते उसकी जदा गती है तो आप लोग मन से भगवान शीव भूत भगवान का नाम ले करके और दिपावली को मालक्षमी नरायन का मंतु से आप इसको मनाईए और खुशी मनाईए इतको मैं बोला कि पांट दिन के टेवार है दिपावली का ये पांट दिन मनाईए लेकिन असली जो है वो पढ़ रहा है एक तीस तारीकों ही पढ़ रहा है एक तारीकों नहीं आ रहा ह हमारे साथ रितु जी हैं, रितु जी देखे वास्तु के इसाफ से भी मैं चाहूंगी कि आप हमारे दर्शकों को बताए कि किन बातों का खयाल रखना चाहिए और साथ ही कुछ महा उपाए और क्या खास ऐसी चीजे हैं जो मा लक्षमी को चुड़ा कर भक्त प्रसंद कर सकते हैं देखे जो दीपोट्सा है, दीपावली का तिवहार है, इसका जो मुख्योदेश है मा लक्षमी को प्रसंद करना और वास्तू के अनुसार जो आपने बोला, तो देखे, सबसे पहले हम मा को आमंत्रित करते हैं तो अपने घर की साफ सफाई करते हैं, क्लींजिंग करते हैं उसके बाद एक आमंत्र देते हैं माता को, और फिर जब वो आज आती हैं, तो वो इस्थिर कैसे रहें, इनका उपाय करते हैं तो सबसे पहले अपने घर का जो मुख्य द्वार है, जो आपकी दहलीज है, वहाँ पर आपको गंगा जल, गुलाब जल, एक आप बोटल बना सकते हैं, जिसमें एक मैजिकल बोटर बना सकते हैं जिसमें गंगा जल हो, गुलाब जल हो, थोड़े से अक्षत के दाने हो और दालचीनी स्प्रिंकल करके उसमें हो और उसको आपको अपनी दहलीच पर उस दिन स्प्रे करना चाहिए साथ ही साथ देखिए मा लक्षमी को सबसे अदब प्रिये कौन है उनके पती भगवान विश्नु और विश्नु जी को हम जब अमंत्रित करते हैं प्रसंद करना चाहते हैं तो साबुत हल्दी की गाठ रखते हैं तो एक तो साबुत हल्दी मा लक्ष्मी को अर्पित करते हैं इस दिन और अपने दर्वाजे पर अपने द्वार के दोनों तरफ आपको हल्दी और रोली से स्वास्तिक बनाना चाहिए इस दिन कि जब मा आपके घर आती है तो सबसे पहले वो प्रसन मुद्रा में आपके घर और इसके बाद जब मा का आगमन हो चाता है तो अपने घर की देखिए कुछ चीजें जो मा को पसंद है एक तो साफ सफाई दूसरे बहुत ज़्यादा सजा सवरा घर हो सौंदर हो श्रिंगार हो सुगंध हो तो आपके घर में सुगंध जरूर होनी चाहिए कुछ भी आप ऐ लक्ष्मी का आप स्री सूख्त का पाट कर सकते हैं अगर आप घर में पंडित जी से करवाते हैं बहतर है नहीं तो आप आप ओडियो लगा सकते हैं कि घर का जो वाइब्रेशन है जो वाइपस है वो बिलकुल स्प्रिच्वल बन जाए मालक्ष्मी के स्वागत को हम लोग तैयार हो जाएं और जब मा के लिए जो पूजा वीदी है वो सब की डिपेंड करती है क्योंकि देखिए बंदो भवानी शंकरों शिद्धा विश्वास रूपेड़ें कहा है तुलसी दाजी ने रामचरित मानस में तो शिद्धा विश्वास यहाँ पर सबसे उपर है महत अवश्यक है धन तेरस पर हम कुबेर और धनवंतरी भगवान की पूजा करते हैं तो कुछ चीजे बहुत मेत्वपूर हैं कि जब भगवान धनवंतरी की पूजा की जाए क्योंकि हर किसी को आरोग्ये चाहिए और भगवान धनवंतरी आरोग्ये के देवता है राज वैद तो उनकी जब हम पूजा करें तो पीले रंगी वस्तुएं उनको अर्पित करें और भगवान कुबेर को हमेशा सफेद मिठाई या श्वेत वस्त्र या श्वेत पुष्प अर्पित कीजिए इससे क्योंकि धन धानने सब को चाहिए माता लक्षमी बहुत कुछ प्रदान करत हैं आपको सुख सवभागय समरिद्धी सौंदर और स्वास्त ये सब प्रदान करती है और मालक्षमी के लिए अगर उनको आपको प्रसंद करना है तो दुरगा सब्तुषती का बहुत संदर मंत्र है देही सवभागय मारुग्यम देही में परमम सुखम रूपम देही जयम देही यशो देही द्विशो जही तो जब मालक्षमी आए तो वो आपको रूप दे जय दे और आपका यश दे ये सब देती है मालक्षमी अगर आप अपनी राशियों के हिसाब से भी थोड़ा सा ध्यान रख ले तो यही पूझा आपकी द्वगणित हो जाती है अगर तो आप मा की अराधना या मा का जब अभिशेक करें तो शहद और इत्र के साथ करें तो इससे मालक्षमी प्रसन होती है विरिशब राशी वाले लोग दूद से बनी हुई मिठाई का भोग लगाएं मिथुन राशी वाले लोग मालक्षमी को सिंहाड़े अर्पित करें करक सिंह राशी वाले लोग खीर का भोग लगा सकते हैं सिंह राशी वाले लोग मालक्षमी को कमल गटा निवेदिन करें मा को कमल गटा अर्पित करें और सिंह के बाद आती है हमारी कन्या राशी तो कन्या राशी वाले लोग दूरवार अर्भित कर सकते हैं और माल